भारत का विकास श्रिलंका के विनाश की ओर बढ़ रहा है श्रिलंका में अफरात अफ्री मची है देश में आपात काल का एलान हो चुका है प्रधान मंत्री राजपक्षे इस्तीफा दे चुके हैं लेकिन जन्ता का गुसा थंडा नहीं हो रहा है प्रधान मंत्री का आवाज जला दिया गया है मंत्रियों और संत्रियों के घर जलाये जा रही है लाखो लोग सडको पर निकल कर राश्पती का इस्तीफा मांग रही है जबकि मंत्री मंडल ने पहले ही इस्तीफा दे दिया है श्रिलंकन रुपे का भाव सबसे निचले स्तर पर है जिसके कार्ण श्रिलंका विदेश से कोई समान खरीदने में असमर्थ है इंपोर्ट का बिल लगातार बढ़ता जा रहा है महंगाई आसमा चू रही है और खाने पीने के सामान की किल्लत हो गई है सरकार ने कमाई से ज्यादा कर्ज ले रखा था अब सूच चुकाने में असमर्थ है सरकार ने ब्याद चुकाने के लिए सरकारी समपत्ती बेच दी और कंगाल हो गई अब जड़ा भारत का हाल देख लीजिए भारत के अर्थववस्था का साइज 2.5 यानी धाई ट्रिलियंड डॉलर है और इसमें सरकार ने डेड़ ट्रिलियंड डॉलर का कर्ज ले रखा है मोदी सरकार कर चुकाने में असमर्थ है इसलिए बहुत तेजी से देश की समपत्ती बेच रही है रेलवे, स्टेशन, हवाई अड़े, हवाई जहाज, माइनिंग, LIC, स्पूल, कॉलेज, बैंग और सरकारी कंपनिया सब बेचे जा रही है महंगाई आसमान छू रही है दाल 100 रुपे किलो, आटा 70 रुपे किलो, तेल 200 रुपे किलो बिक रहे हैं पेट्रोल डीजल 100 रुपे लिटर के पार हो चुके हैं रसोई गैस 1000 रुपे में मिल रहा है देश का सोना गिरवी रखा जा रहा है और सरकार बाल ज़ाड कर, कपड़े बदल कर 8000 करोड के जहाज में बैठ कर दुनिया की सैर कर रहे हैं वह मोदी जी वह